इसका देखो, इसका हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, ठीक है। इसका ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे देखो तीन तरीके की चीज़ें दी हुई है, तीनों को हम अलग अलग वैल्यूज़ देंगे सेपरेटली। तो यहाँ से पहला केस उठा लो आप। तो पहले अपने पास देखो y की वैल्यू क्या है, वन माइनस का x है, कब, जब x की वैल्यू क्या है, लेस देन जीरो है। आगे बात समझ में, x की वैल्यू लेस देन जीरो है यहाँ पे, तो ये अब देखो यहाँ पे x की value less than value put करते जाओ, x equal to one, x equal to minus two, x equal to minus three, x equal to four, ये आगे से आगे। आप इसमें देखो नॉन इंटीजर वैल्यू भी रख सकते हो क्योंकि रियल नंबर है, क्योंकि x से लेस देन का मतलब वो वहाँ पे नेगेटिव रियल नंबर आ चुके हैं, ठीक है, इसलिए अब यहाँ पे वैल्यू पुट करते ही आपको देखो y में क्या मिलने वाला, माइनस वन रखते ही क्या आएगा वन, और यहाँ से क्या आ जाएगा भाई टू। यहाँ से देखो जैसे आप y में वन और माइनस का टू रखोगे जैसे आपके लिए तीन, फिर यहाँ से क्या आएगा वन माइनस का थ्री इक्वल टू फोर, यहाँ पे जैसे आप क्या रखोगे वन माइनस का फोर इक्वल टू फाइव, अब आगे आगे ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक वैल्यू तो ये आई, अब इसमें क्या रख दो आप पॉजिटिव वैल्यू रख के और चेक कर लो भाई, y क्या है वन प्लस का x, जब x की वैल्यू क्या है ग्रेटर देन जीरो है, x से ग्रेटर देन जीरो का मतलब हो गया भाई एक, यानी कि x की वैल्यू कितनी है भाई x इक्वल टू वन है और x इक्वल टू भाई टू है और x इक्वल टू क्या है थ्री है, x इक्वल टू फोर है, जितना चाहो उतना लिख लो, ठीक है। और यहाँ से y equal to one plus का वन आते ही टू, और यहाँ से देखो y equal to one plus का टू आते ही थ्री, और वन प्लस का थ्री आते ही फोर, और यहाँ से वन प्लस का फोर इक्वल टू फाइव, इस तरीके से। तो ये यहाँ पे देखो वैल्यूज आ चुकी हैं x और y की। एक जगह और वैल्यू है जो कि फिक्स ही है अपनी, यहाँ पे क्या है वो वैल्यू देख लो भाई, x equal to x equal to zero. अब देखो x इक्वल टू जीरो आपको गिवन है, तो उस x इक्वल टू जीरो पे आपकी y की वैल्यू कितनी है भाई वन है यहाँ पे, ठीक है। अब इसका देखो भाई ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ठीक है। ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे, तो यहाँ से ये देखिएगा ये, ठीक है, यहाँ पे अब कुछ वैल्यूज देने का काम करना है अपने को, यहाँ पे वही जीरो दे दो, यहाँ पे जीरो दे दो, यहाँ पे ये आ गया आपका वन, ये आ गया टू, यहाँ पे आ गया थ्री, यहाँ पे आ गया फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे वन टू थ्री, ये माइनस, ये माइनस, माइनस का फोर, माइनस का फाइव। अब यहाँ से क्या आएगा one two three four five six seven eight nine, इस तरीके से, ठीक है, यहाँ तक यह है। अब देखो जीरो पे क्या वैल्यू आपकी, जीरो पे मैंने देखो क्या लिखा है, जीरो पे वैल्यू कितनी है, x बराबर जीरो पे क्या वैल्यू है आपकी वन, ठीक है, यानी कि एक्स ये है। अब देखो ये वाला पार्ट है वो एक्स से ग्रेटर देन के लिए, ये वाला पार्ट आपका एक्स से लेस देन के लिए, ठीक है। यहाँ पे अब देखो कि जैसे आप x इक्वल टू वन रखोगे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी आपको ये वाली। अब देखो x इक्वल टू वन लेते ही यहाँ पे आपके लिए देखो टू वैल्यू आएगी टू, और जैसे इसको यहाँ पे ये जैसे आप टू दोगे तो आपके लिए वैल्यू आएगी कितनी, थ्री। जैसे आपने थ्री दिया, अब यहाँ से देखो क्या है, यहाँ पे देखो थ्री रखते ही वैल्यू क्या आएगी आपकी फंक्शन की, फोर आई। फोर रखते ही यहाँ पे देखो कितनी थी, फाइव, इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा अब देखो ये लाइन ऐसे ड्रॉ, अब हमने ये लाइन बनाई तो यहाँ पे देखो भाई ये वाली लाइन ऐसे बनाओ इससे पॉइंट से। अब ये थोड़ा क्या है ग्राफ थोड़े से क्या हो जाते हैं आगे पीछे वैल्यू होते ही ये अच्छा नहीं बनता है, <laughs> यही दिक्कत। अब यहाँ पे क्या करते हैं भाई, इनको सबको उठाना पड़ेगा अपने को। तो यहाँ से लेस देन जीरो है तो यहाँ पे देखो भाई वन के ऊपर वैल्यू ये, टू पे वैल्यू वन पे फंक्शन की वैल्यू कितनी है टू, टू पे फंक्शन की वैल्यू कितनी है थ्री, और थ्री पे कितनी भाई फोर, और फोर पे कितनी भाई फाइव, और फाइव पे कितनी भाई सिक्स। इस तरीके से आगे तक चलते जाएंगे। अब देखो ये लाइन आप ड्रॉ करो यहाँ से, इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे जो पॉइंट्स नहीं आए उनको देखो भाई मिलाने का काम करो। यहाँ पे देखो टू है तो टू, देखो यहाँ पे टू है ना तो यहाँ पे थ्री आएगा, तो थ्री ये रहा, थ्री के ऊपर देखो फोर है और फोर के ऊपर देखो भाई फाइव है, यानी कि ये पॉइंट्स इस तरीके से। आई बात समझ में आपको। अब इसी में तो इधर माइनस वन पे क्या आएगी वैल्यू, माइनस वन पे भी कितनी आपकी टू ही है वैल्यू, ध्यान में रखना, क्योंकि जैसे आप उधर देखोगे ना पीछे देखो क्या है कि देखो माइनस वन रखा तो टू वैल्यू आई, माइनस टू रखा तो थ्री आई, थ्री रखा तो फोर आई, ये आने वाली है भाई, ठीक है। इसीलिए तो ये ग्राफ पूरे तरीके से इसलिए बनाए जा रहे हैं आपके लिए, क्यों आपको पता रहे कि बन कैसे रहे, टू के ऊपर ये, थ्री के ऊपर ये, फोर के ऊपर फाइव, इस तरीके से। और यहाँ से ये लाइन ड्रॉ करो भाई, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे वन पे टू, तो सपोज यहाँ पे ये पॉइंट होगा, तो ये है यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। तो ये देखो इस तरीके से इसका ग्राफ बना है, किसका, जो अपनों ने ये जो वाई एक्सिस है यहाँ पे, ये आपका देखो एक्स एक्सिस है, अब ये तो है प्लस इनफाइनाइट, ये आपका है माइनस इनफाइनाइट, ठीक है, यहाँ पे तो, और ये आपका ओरिजिन हो गया। अब देखो ये क्या है, इसकी देखो डोमेन, इसकी डोमेन क्या होगी आपके लिए, इसकी डोमेन है वो आएगी माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट, क्योंकि अक्स पूरा आ रहा है देखो, ठीक है। और यहाँ से रेंज, रेंज देखो कितना ग्राफ ऊपर जा रहा है, नीचे थोड़ी ना ग्राफ बन रहा है, देखो यहाँ से ऊपर यानी कि हाइट कितनी है भाई, रेंज क्या आएगी वन से लेके प्लस इनफाइनाइट, देखो ऊपर तक चला गया यहाँ पे प्लस इनफाइनाइट। तो ये, ये थोड़ा सा समझ में आ रहा है कौन सा ग्राफ है, मोड जो मॉडुलस फंक्शन हम बनाते थे वो वाला फंक्शन बनाइए।